जहीं दोस्तों, दोस्तों इस पर से अगस्त की पिंसंद कन्फरम हो चुकी है, कब मिलेगी, कितनी मिलेगी इस पर चरचा करेंगे और इसके अलावा दोस्तों महत्पॉन खबरीया ہے कि अब सर्कुलर 631 को सब के लिए लाभो कर दिया गया है और इसका असर दोस्तों आपकी पिंसन में O.R.O.P. 3 में भी पढ़ने वाला है और O.R.O.P. 3 के बारे में भी इस वीडियो में दोस्तों चर्चा करेंगे और इसके अलावा 2-3 पॉइंट और हैं कई पिंसन को ठीक है तो इस परकार से आप देख रहे हैं मेल आई है मंतली पिंसन अपडेट अगस्त दोहजार चॉबिस तो यहां पर इनको बताया गया है कि आपकी सर्विस पिंसन इतनी जो डियार अमाउंट है डियरनेस रिलिव यहां इतना मिलेगा ठीक है और इसी परका पता है तो दोस्तों ऐसा नहीं है मैं आपको यहां बता दूँ आप यहां देखे कलेंडर अगस्त का तो यहां 31 तारीक को पढ़ रहा है सेटरड़े सेटरड़े को रहता है PCD में और और आपको पता होना चाहिए कि लास्ट वरकिंग डे को PCD कि तरफ से आपकी पेंसन क्र बड़ा है तो क्या आपकी बार की पेंसन में वह आने वाला है तो दोस्तों अभी नहीं आने वाला है मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि अगले महीने तो यानि कि सितंबर में तो गर्मेंट की तरफ से उसको अनौंस किया जाएगा कैबिनेट में जो भी है उसकी स्व पता है कि कई डिपेंडेंट्स ऐसे रहते हैं जो डिशेबल रहते हैं लेकिन केंटीन से वो जो है ग्रॉसरी आइटम या लिकर उनको लागू है वो वहां से लेते रहते हैं लेकिन डिशेबल होने के कारण बीमार होने के कारण ये ही नहीं दोस्तों जो बुजूर्ग हैं वो भी बिमार होने के कारण या फिर जो है बुजुर्ग होने के कारण वो CSD से खुद नहीं जा सकते हैं सामान लेने के लिए तो एक अच्छा initiative यहाँ पर आप देख सकते हैं कि point permit dependent of old and sick beneficiary to purchase grocery item only जिया दोस्तों इसकी authority बनेगी ठीक है न और जो old और sick person है उनके विहाप में जो है grocery item लिया जा सकता है on behalf of entitled beneficiary has been delegated to chairman of URC ठीक है अब देखें दूसरा however liquor will only be issued to entitled beneficiary लेकिन दोस्तों यहाँ केवल grocery ले सकता है कोई ठीक है उसकी authority बना करके लेकिन liquor नहीं ले सकते liquor लेने के लिए जो beneficiary है primary beneficiary जिनके नाम पर card है तो वह ही जाएंगे तभी जाकर के जो है liquor मिलेगी दारू मिलेगी यानि कि दवा और दारू एक साथ नहीं चलेगी दोस्तों या तो दवा ही चलेगी या तो दारू ही चलेगी आप इस चीज़ को समझ रहे होंगे तो certificate for issue of grocery store to sibling of sick old age beneficiary is attached here with यानि कि दोस्तों इसकी जो authority बनेगी certificate बनेगा जो dependent है sick है बिमार है disabled है या फिर कोई बुजूर गहां ठीक है उनके भाई बेहन या उनके बेटे बेटी जो उनके dependence है तो वो इस प्रकार की authority वहाँ पर से बना सकते हैं और grocery item ले सकते हैं ठीक है अगली बात है दोस्तों आप देख रहे हैं 19 जुलाई का यहाँ है और दोस्तों यहाँ है खुशकबरी यहाँ भी खुशकबरी है दोस्तों 19 जुलाई का निकाला है integrated headquarter यह नहीं कि आर्मी headquarter की तरफ से waiver for annual validation for 64 के भी ECHS card holder एबो 80 साल and age यहाँ कि दोस्तों अगर आपकी उमर आपके dependent आपके जैसे माता पिता होते हैं ECHS में आपके dependent रहते हैं उनके card रहते हैं और आपको पता है हर साल annual validation करना पड़ता है चाहे वो माता पिता हूँ नहीं करना है तो आप समझ गया होंगा दोस्तों कि अब जो है अशी साल और उनके उपर वालों को यहाँ करने की जुरुवत नहीं है तो है नो खुशकबरी की बात अब इसके साथ एक जटके वाली भी आद भी बता जाता हूँ दोस्तों पेंशनस के लिए दिया आपको पता है नोशनल इंक्रिमेंट पे ओनेबल सुप्रीम कोट ने आदेज दिया था जो हाई कोट ने आदेज दिया था तो उसको कंटिन्यू रखा था यानि कि नोशनल इंक्रिमेंट का फाइदा मिलना चाही था honorable supreme court से clear हो चुका था तो काफी चल रहा था department कईयों को देना भी शुरू कर रहे थे मतलब पूरी परकरिया चल रहे थी लेकिन एक डेट साल हो गया अब क्या हुआ दोस्तों मामला गड़बड़ा गया है गड़बड़ा आने का मतलब यहाँ है वैसे तो समयदानिक परकरिया ह लेकिन डियो पिटी नी जो पिंशन मंत्राला है उसने जो है रिवीव पिटिशन डाल दी है ओनेबल supreme court में नोशनल इंक्रिमेंट के judgment को लेकर के कि आप जो है इस judgment पर दुबारा से रिवीव कीजिए और final आदे दीजिए तो कही न कहीं दोस्तों इस मामले में थोड़ा सा ठंडास हो गई हाला कि फिर से दुबारा रिवीव पिटिशन होगा ओनेबल supreme court भले ही जो है पिंशनस के favor में दे लेकिन कम से कम इस मुद्दे को कुछ समय के लिए ताद जरूर दिया गया है दोस्तों और लंबा खीज दिया गया है तो यह good नहीं है पिंशनस के लिए कही यहां दोस्तों यह बड़ा महत्मूर है 22 अगस्त का जारी किया गया है तो इसमें जो है दोस्तों बेसिकली आपको पता होना चाहिए कि पहले क्या हुआ था कि जो ट्रीक 2006 के जो हवल्दार थे उनको जो है financially benefit नहीं मिल रहा था तो बाद में मिल गया था उनको लेकिन क्या ह अब उनको तो वहां पर भी मिल गया था और उसके अलावा जो है उसका फाइदा वा लेकिन जो family pensioners थे जो family pensioners थे उनके husband ओंडरी नयपसुबदार आया थे लेकिन उनको नहीं मिल रहा था उनको हवल्दार की ही pension मिल रहे थे और और ओर रोपी में भी रिवाइज वही थी लेकिन अब आदे सिहा निकल चुका है यह family pensioners के लिए खुशकर रही है दोस्तों इन दिस रिगार it is clarified that the provision of MOD letter dated 21 फरवरी 2020 will also apply to family pensioners of retiree हवल्दार who are granted on the rank of naipसुबदार यानि कि जिन हवल्दार उने जो pre-2006 के हैं जिनको ऑन्री नयपसुदार मिला है तो उनकी family pensioners को भी ज इसका फाइदा दिया जाएगा यहां दोस्तों उनको इसका फाइदा दिया जाएगा तो कहीं न कहीं इनको जो है revision होगा इनका और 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 इसी को जो है family pensioners पर भी जो है applicable कर दिया गाया है और one rank one pension की जहां तक बात है दोस्तों कई social media में भी अभी निकल करके आ रहा है कि almost जो है ओर रूपी की tables तयार कर दी गई है और हो सकता है कि इसी महिने के अंत तक ये table बाहर निकल जाए cgda के द्वार परचारित कर दी जाए फिके न और सितंबर में सितंबर में कही जा रही है बात कि इसका भुक्तान पूर्ण रूप से हो जाएगा ऐसा social media में चल रहा है और दोस्तों मैं अपनी बात कहूं क्योंकि मुझसे भी कई पूछ रहे थे लगाता ओर और ओर पी 3 पे भी कुछ बताई है देखे मैंने इसलिए जो तीन महीने पहले मैंने वीडियो बनाई थी उसी पर आज भी कायम हों कि आपका जो ओर रूपी है वो सितंबर से लेकर के दिसंबर के बीच में इन तीन महीने को बीच में आपको मिल जाना चाहिए ठीक है न तो वो सितंबर में भी मिल सकता है अक्टूबर, को आजाए कि ऐसा कंफर्म नहीं है लेकिन अल्मोस्ट इस पर काफी काम चल रहा है सीजीडिया का इस चीज़ को हमको खबर है लेकिन कब तक जारी कर देगी उनकी तरफ से यहां कहा गया है कि हम जो है जल्दी जारी करेंगे जैस पर काम पूरा हो जाता है तो उसको जारी क करेंगे तो कहीं ना कहीं हो सकता है जो खबर निकल कर के आ रहे हो सकता है कि इस महीने के अंत से पहले-पहले यहां आ भी जाए हो सकता हैumanबर के पहले दूसरे वीक टिए मेंदि यहां अव Hai मिला करपने market करो को सब्सक्राइब और शेयर जरूर कर दिया करें और चैनल में अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना दोस्तों, इसी के साथ अपनी वीडियो यहीं पर समात करता हूँ, जल्द मिलेंगे नई वीडियो में, नई जानकारी के साथ, जैहिंद बंदे मात.